गुर्मार्निंग गाइज वेलकम टू पांडू इंगलिस अकेडमी आएम बागिरत वदारा विद न्यू वीडियो आज हम एक्टिवोईस टू पेशिवोईस लेर्निंग के सिक्वेंस में एक नया वीडियो एक नया लेशन पड़ेंगे अन इंपोर्टेंट सब्जेक्ट्स एक्टिवोईस ये पेशिवोईस करते से में कुछ सब्जेक्ट ऐसे होती है जिनको हमें पैसिवोईस में ऑबजेट बनाने की जरूत नहीं होती हम ऐसा कह सकते हैं कि कुछ सब्जेक्ट एक्टिवोईस के होती है उनको पेशिवोईस में ऑबजेट नहीं बनाना पड़ता क्योंकि उनका कोई महत्वय नहीं होता है मतलब उनकी बिना ही हमें सेंटेंज का अर्थ समझ में आ जाता है उनको बार-बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ती इतना सा इसका कंसिप्ट है मेरा निवर्दने की वीडियो को पूरा देके लाइक करें सेब्सक्राइब करें करें क्या है शम्सबजेंट्स औप एक्टिोस आर्ट र्कौराइड इंस ऑन्लो मिpg सुघ्य और मतलब एक्टिवेश की कुछ सब्जेट जो है उनको पैसिवेश में ऑब्जेट बनाने की जरूत नहीं पड़ती है क्योंकि उनके बीना ही सेंटेजिंज का अर्थ समझ में आ जाता है आगे हम पड़ेंगे में वात बता दी आपको कि उनके बीन अर्थ समझ में आ जाएगा जिसे देखते हैं कौन-कौन सब्जेक्ट है वो में संबडी आ आज फासिए अगर अगर ऑब्जेक्ट आता है तो सब्जेक्ट बनाना है सम्टिंग एनिबड़ी एनिवन एवरीवन वन नोवन नन समवन एवरीबड़ी फीपल वी दे प्लिस यह जो है जिद्धी यह सब्जिट के रूप में आते हैं तो फैसी वह उप्जिट नहीं बनाना है द्यान से सुनिए लेकिन यदि यह है एक्टिव उप्जिट के रू पेस्जिट में सब्जिट बनसे सब्जेक्ट बनेंगे इए ऑपको इसके सामपल फुट यह पहला सेंटेंस है पीपल टेक टी इन दमानीं तो यहां क्या है प्ल्श जूजक्ट द्यान से पढ़नें तो यह का है यह मैं महान है द्यां का टेकन अब आपको यहां बाई पीपल लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके भी नहीं हमें समझ में आगया है कि चाह सुबह पी जाती है इसमें सभी लोग चाह सुबह पीते हैं आपको यह समझ में आई होगी पीपल यदि कहीं पर भी एज सब्जेक्ट आए तो उसे ओब्जेक्ट नहीं बनाया जाता है इस बात को समझें आगे देखते हैं सेकिंड सेंटेंस है थोड़ा मैं इसको एरेज करता हूं पहले सेंटेंस को पढ़े हैं आप देखें इसका क्या ट्रांसलेशन होगा येस समबड़ी इस कोलिंग यू तो यू क्या है अब्जेक्ट है तो हम बनादे सब्जेक्ट यू आर बीइंग कोड यू आर बीइंग कोड अब आपको यहां बाई समबड़ी लिखने की जरूरत नही है बाई समबड़ी लिखने की जरूरत नहीं है यू आर बीइंग कोड मतलब कोई एक अग्यात आदमी जिसका नाम मुझे भी पता नहीं वह आपको बोला रहा है तो मुझे कहने की जरूरत नहीं है कि समबड़ी आपको लिंग कर रहा है तो यू आर बीइंग कोड इतने से यह sentence का आर्थ समझ में आता है I think यह भी आपको समझ में आया हुआ आगे पढ़ते हैं no one can speak English यह में आपको पहले करवाया है no one एक अलग तरह का रूल होता है पढ़ते हैं तो English object है English can be can't be can't be spoken द्यान से पढ़िए यहां note आएगा क्योंकि उपरवाले sentence का meaning negative है कि कोई भी इंगलिस नहीं बोल सकता अधिया आप यहां note नहीं लिखोगे तो इसका मतलब इंगलिस बोले जा सकती है हाना तो no one और none का एक मैंने अलग सी folder बनाया हुआ है एक अलग सी मेरे वीडियो बनाया हुआ है मेरे इस YouTube चैनल पर आप कुसमज में नहीं आते हो देख ले पहले उसको देखें no one और none descendants में submit करूप में आते हैं तो उनके साथ note आपको लगाना पड़ेगा उसे no one को by object नह नहीं रखना है आगे और देखते हैं थोड़ा इरेज करता हूं में इसे हैं कि यस सेंटेंज को पड़ ले यहां फेले यहां प्लीस विल अरेश देख अना तो देख ओब्जेक्ट है तो थीप विल बी अरेश्ट अब यहां बाई प्लीस लिखने की जरूत नहीं है क्योंकि अरेश्ट का काम पुलिस का ही होता है इसको हम बाई मिनिंग या इसकी जनरल अंडरस्टेंग से समझ आते हैं कि थीप विल बी अरेश्टेड मिन्स पुलिस थीप को रेश्ट कर लेगी आई तिंग यह भी समझ माया होगा आगे सेंटेंस है वी शूड हेल्प दपूर तो पूर शूड बी हेल्प बाई भी लिखने की जरूत है कि पूर की हेल्प होने चाहिए हम सभी को करने चाहिए हना तो बाई अस लिखने के जुरूत नहीं पड़ती है यह भी जा लखें आगे और देखते हैं अरुड़ी कैन कोल मी तो आई कैन भी कूर कोई भी आदम जो कोल कर सकता है तो हां मुझे बुलाया जा सकता है कोई क दॉइंक किया जाता है सब जगेंडी को हम छोड़ नहीं सकते हैं कुछ जगें जो होथी है चोलोच जानल और से Congrats दौटे आगे देखते हैं और इसको करता हूं तो criminal was presented in the court by police लिखने के जूरूट कि प्लिज क्रिमिनल को कोट में प्रेजेंट करने का जो कारी है वह प्लिस का ही है आई यह भी आपको समझ माया होगा समवन इस टिचिंग टूधे इंदे क्लास तो इस देंद्स आर बींग टोट इन दे इतने में समझ में आ गया भाए सम्झन लिखने की जरूत नहीं है तो मिरी यहां कहने की मतलब यह है कि सम्झन समपड़ी, एवरिवन एवरिवडी एवरिटिंग एनिधिंग नोवन जो भी पड़े हैं इनको बाई उब्जेट बनाने की जवथ नहीं पड़ती है इनके बिनाही सेंटेंज का आर्ट समझ में आ जाता है और पड़ते हैं एवरिटिंग अट्रेक्स अस तो वी आर अट्रेक्टिड आगे देखते हैं वन शुड्ट सवर कंटी तो कंटी शुड्बी सवर्ट वन का मतल होता है हम सभी को अना इसके वी भी आ सकता है कोई फरक ने पड़ने वाला है अब हम कुछ से एक्ससाइज करेंगे मैंने कुछ मि सब्सक्राइब आपको टेस्ट करें कि आपको टीव में क्या आता है देखते हैं जो टीज गोइंग टूशिंग कर लिखें ताकि समझ मिया आए आगे देखते हैं रादा है स्चु पृप्याल लॉस फोरस इसको हम देखें अब इसका वह इस चेंज करके मुझे बताए मु प्राकेश विल बाय नियूंका नेक्स्ट एक्टिवस्काइव शेंस में आपको दिये हैं आप उसे पैसी वेस्ट में करें अमन्स विल हैव विल हैव टू हेल्प में तो इसको भी आप वो इसमें करें तिस तिचेज एंटी तस बैली इसको आप तेश्य विस्में करके है अनुम में send me a gift on my body इसको भी चेक करें किस तरह का सेंटेंज यह पहचाने अना मैंने कही तरह की कोंइंट करें मेरे इस दीज अंसर प्रोफर मैंनिर में आपको मिलें इसके लाव इंग्कांपोदॉशनिंग्ल गर्मर अफ्लिकेशण इसच करें, सेट रएटिज इन ईसब हैं your मेरे इस चन पर मिलेगी इस वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें सब्सक्राइब गरें शेर करें कमेट करें थैंक्स फोर वाचिंग है वे नाइस टेए